नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे RELIANCE POWER Stock के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण यह है कि यही वो प्राइस है जहां से स्टॉक इसके Q3 के नंबर्स के बाद लगभग 35% डाउन हुआ। यहां से एक रिकवरी हुई और एक ब्रेकआउट के प्राइस पे दिख रहा है। निफ्टी देखें तो ऑल टाइम हाई के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। Bank Nifty near around all time high पे है और इस समय मुझे लगता है कि RELIANCE POWER भी एक बड़ी तेजी के लिए तैयार होते दिख रहा है। इस समय अगर इसके न्यूज़ को फाइंड आउट करें तो ये सभी कॉमन न्यूज़ ही दिखेंगे, कुछ भी इंडिविजुअल न्यूज़ नहीं है। यहाँ पे देखें तो शेयर सर्टिफिकेट जो खो गया था उसको लेकर के कंपनी ने अपडेट दिया है। ये किसी इंडिविजुअल ट्रेडर के सर्टिफिकेट को डिमटेरियलाइज कराएगा उसको लेकर के। बाकी क्वार्टरली नंबर्स तैयार होने हैं, इसको लेकर के जो ट्रेडिंग विंडो बंद होता है उसको। बाकी इसके फीड ही देखें तो सभी कॉमनली फीड ही इस स्टॉक में दिख रहा है। इसके अलावे टेक्निकल ट्रेंड देखें तो आउट परफॉर्मिंग है और यहाँ पाएंगे कि किसी भी होराइजन में आप देखें मंथली 20%, सॉरी वीकली 20%, मंथली 40%, 3 मंथ 28%, 6 मंथ 73%, 1 ईयर 220% और यहाँ देखेंगे तो 2 ईयर 135% तक के रिटर्न्स कंपनी ने दिए हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि टेक्निकली, टेक्निकली ये स्टॉक एक ब्रेकआउट के ट्रेंड पे दिख रहा है। अब मैं एक बार इसके आज के वॉल्यूम को दिखाऊं। आज का वॉल्यूम इस स्टॉक का 2.2 सीआर के आसपास का दिख रहा है। अब इसके चार्ट को देखें तो आपके व्यूज काफी विजिबल हो पाएंगे। जैसा कि हमने कहा कि टेक्निकली एक बड़ा ब्रेकआउट दिख रहा है। पहले तो पावर सेक्टर के चार्ट को देखें। पावर सेक्टर इस समय ऑल टाइम हाई के प्राइस पे दिख रहा है और ये ट्रेंड इस प्रकार से कंटिन्यू अपर साइड में जाते आपको दिख सकता है। अब एक बार अगर rpower के चार्ट को देखें तो मैंने क्या कहा, क्वार्टरली टाइम पे जब Q3 के नंबर्स डिक्लेयर हुए थे तो ये स्टॉक 33 के आसपास ट्रेड कर रहा था। उसके बाद ये डाउनफॉल लगभग 35% के दिखे। उसके बाद डेट फ्री को खबर को लेकर के यहाँ तक आई और ये एक ब्रेकआउट के लिए दिख रहा है। तो पोटेंशियली 4, 6, 62 और 90 तक के लेवल्स पोटेंशियली इस स्टॉक में दिख सकता है। वीकनेस 28 के नीचे ही होगी, जब तक 28 को ब्रेकडाउन नहीं करे स्टॉक ओवरऑल स्ट्रांग होने वाला है। और मुझे लगता है कि अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो 28 के एसएल और अगर फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो इस जोन में धीरे-धीरे एकुमुलेट कर सकते हैं, क्योंकि जब भी इस प्रकार के रिवर्सल होते हैं तो बायर काफी स्ट्रांग होता है कंपेरेटिवली सेलर का। और आज ये स्टॉक अपर सर्किट 1 करोड़ के आसपास।